So before starting a third uh, tutorial or third lecture of the algorithm and flowchart, one must be clear about the all the previous lecture. You can listen carefully because uh, जब तक हम बेसिक को नहीं समझ पाएंगे तो हम आगे के स्टेप्स को समझने में आपके लिए काफ़ी दिक्कत या परेशानी हो सकती है। तो आज जो बात हम करने वाले हैं वह Algorithm and Flowchart की है, जो थर्ड लेक्चर आपका यहाँ पे स्टार्ट होने जा रहा है और ये लास्ट भी हो सकता है आपके लिए। Algorithm और Flowchart का बेसिक यहाँ पे ही ख़त्म हो जाएगा। अब हम चलते हैं सबसे पहले, जैसा कि हम फोर्थ स्टेप पे चल रहे थे, algorithm to print all the divisor and the integer n। ये किस तरीके से वर्किंग होता है, जैसा कि यहाँ डायग्राम आपको दिख रहा है। ये डायग्राम को हमें समझने के लिए सबसे पहले स्टेप्स को हमें वन बाय वन समझना होगा। स्टार्ट यानी प्रोग्राम स्टार्ट हुआ। Step two read n, step three let C T R equal to one, step four, यहाँ पे हम स्टेप फोर पे चल रहे हैं। If n mod C T R equal to 0, then n is div-, divisible by the C T R print C T R. Number 5 steps, add 1 to C T R. Step 6, if C T R is less than or equal to n, then go to step 4. यहाँ पे हमने देखा कि स्टेप 4 पे हमें जाना है स्टेप 6 से। यहाँ पे जो ये वैल्यू है इस तरीके से ट्रांसफ़र होती है। तो यहाँ पे जब हम प्रोग्राम को समझते हैं या जब हम Algorithm और Flowchart को समझना है तो उसके लिए आपको प्रीवियस के पुराने जो भी लेक्चर्स है उनको समझना आपके लिए ज़रूरी है। ये जो ट्रांसफ़र हुआ इस तरीके से, इसको समझना ज़रूरी है। वैल्यू जो स्टार्ट हुई उसको समझना ज़रूरी है। एंड स्टेप 7 यानी हमको प्रोग्राम स्टॉप हुआ यानी कंप्लीट वहाँ पे प्रोग्राम की वैल्यू ख़त्म हुई, वो हमको यहाँ पे समझना है। अब हम चलते हैं 5 नंबर के टॉपिक पे, टॉपिक नंबर 5। इस तरीके से आपको डायग्राम दिखाई देता है, इसको समझना है स्टार्ट किस तरीके से होता है, ये प्रोग्राम कैसे वर्क करता है। Algorithm to find LCM and GCD for given two numbers. दो नंबर्स को समझने के लिए हमें एलसीएम और जीसीडी को समझने की ज़रूरत है, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में बेसिक आपको बताया था।
स्टेप्स के थ्रू चलते हैं। स्टेप वन पे हम चलते हैं। First of all understand any algorithm and flowchart basics, one must be clear. You will understand the basic of algorithm and flowchart. The before starting first lecture and second lecture, third lecture, fourth lecture and seventh lecture. So यहाँ पे कि सभी लेक्चर्स को समझने के लिए आपको यहाँ ज़रूरत है कि आप उस पॉइंट को समझे, उस चीज़ को समझेगा जो हम यहाँ पे समझाया जा रहा है। अब हम इस डायग्राम को इस स्टेप में समझेंगे। स्टेप वन पे स्टार्ट होता है प्रोग्राम, स्टेप टू पे रीड ए बी, उसे कैलकुलेट करने के लिए step three calculate the product equal to A into B. Step four, if is less than a B then swipe the two numbers by the by A में है temp A, B, A equal to B, C, B equal to temp. यहाँ पे जो दिख रहा है इसको हमें समझना है। यहाँ पे जब हम ये डायग्राम को समझ रहे हैं, इस पॉइंट को समझ रहे हैं, तो हमारा जो प्रेजेंटेशन है, अपना जो कंसंट्रेशन है यहाँ पे होना ज़रूरी है। अगर हम ये डायग्राम को समझना है तो इन दोनों पे फोकस आपका ज़रूरी है, अदरवाइज आपके ये समझ में नहीं आएगा। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन आपको समझने के लिए इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि कहाँ पे कौन सी स्टेप्स आ रही है और किस तरीके से वर्किंग हो रहा है। So the next step five, step five calculate R equal to A mod B. Calculate किया ए को बी से, यहाँ पे हमने समझा। स्टेप सिक्स पे हम चलते हैं। स्टेप सिक्स जो है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। Step six, if R equal to zero then उसका जो ए आएगा वो L C M equal to B आएगा। Calculate G C D equal to product upon B, C product G C D, go to step nine. अब यहाँ पे गो टू स्टेप नाइन जो आपको बताया जा रहा है, यानी हमको उसे ट्रांसफ़र करना है स्टेप्स के थ्रू। तो यहाँ से जब डाटा ट्रांसफ़र हो रहा है तो ये यहाँ पे वैल्यू इसका निकल जाएगा। इस तरीके से हमें समझना है। स्टेप सेवन, फिर हम स्टेप सेवन पे चलते हैं। यहाँ पे A B, A B, step nine, A equal to R, A B, A equal to R, go to step four. यहाँ से ए स्टेप फोर पे हमें चले जाना है यहाँ पे, तो उसका जो वैल्यू आएगा वो वहाँ पे आपको दिखाई देने लगेगा।
स्टेप नाइन स्टॉप, यानी यहाँ प्रोग्राम कंप्लीट हुआ। इस तरीके से ये वैल्यू हमको समझनी है। अब हम चलते हैं नंबर सिक्स के ऊपर में, पॉइंट नंबर सिक्स के ऊपर में। इस डायग्राम के साथ साथ में आपको पूरा कंसंट्रेशन रखना है। आपको ये एक सिर्फ डायग्राम के थ्रू समझाया जा रहा है। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो Algorithm के बेसिक चैप्टर के ऊपर में होगा, वो भी हम आप आगे के लेक्चर्स में बताएंगे। लेकिन अगर आप इस चीज़ को, इस डायग्राम को और इस स्टेप्स को अगर समझ पाए तो ही आपका आगे का प्रोसीजर सही होगा, अदरवाइज आप जो है Algorithm Flowchart को समझ नहीं पाएंगे। स्टेप सिक्स के अंदर में डायग्राम इस तरीके से है। ऐसे हमने algorithm to check whether and whether a given number is prime और नॉट, यानी वैल्यू सही है या नहीं है, उसको हमें समझने के लिए स्टेप्स को समझना है। हर स्टेप्स का एक डायग्राम के थ्रू वर्किंग हमें समझना है कि किस तरीके से काम करता है। स्टेप वन में हम यहाँ देख रहे हैं एस स्टार्ट हुआ प्रोग्राम। स्टेप टू में रीड the number N, उसके बाद में लेफ्ट फ्लैग, यहाँ पे हम देख रहे हैं left left flag equal to true and counter equal to two, यहाँ पे हम देख रहे हैं। उसके बाद में step four, if n mod counter equal to zero, counter equal to zero, then flag equal to false, flag equal to false हुआ। अब ये स्टेप सिक्स पे ट्रांसफ़र हो गया यहाँ पे इस तरीके से, यानी यहाँ से जो डेटा ट्रांसफ़र हुआ यहाँ पे आकर रुक गया। अभी हमें चलना है स्टेप फाइव के ऊपर में। स्टेप फाइव पे हम चलते हैं। स्टेप फाइव है add one to counter. Step six equal to counter यहाँ पे हम देख रहे हैं। Step six, if counter is less than equal to square, square root of n, then go to step four. यहाँ पे इस डायग्राम के थ्रू हमें समझना है। Step seven, if flag equal to true the print number prime. Print number क्या है, प्राइम है। यहाँ पे ये आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है। गो टू स्टेप नाइन, यहाँ पे हम फिर से ट्रांसफर हो गए। अब print number is not a prime, print number is a not a prime, program is completed step nine. अब हम समझते हैं लास्ट में सेवन नंबर के पॉइंट को। इस पॉइंट को अच्छे तरीके से समझना है कि किस तरीके से वर्किंग कर रहा है। Algorithm to generate n Fibonacci numbers one one two three five eight one three two one. Steps के थ्रू हमें समझना है स्टेप्स किस तरीके से वर्क करता है।
Step 1 is start, step 2 to read n, step 3 let first term f1 equal to 1 and second term f2 equal to 1. Step 4, step 4 पे हम चलते हैं print f1 comma f2 यानी इक्वल टू 1 और 2 सेम वैल्यू है। उसके बाद में step 5 let counter equal to 3। Step 6 counter calculate f3 equal to f1 plus f2, f3 equal to f1 f2। Step 7 print f3। Step 8 add a counter, add a counter. Step 9 पे हम चलते हैं, if counter greater than n then go to step 11, counter equal to counter equal to n, counter equal to n. Step 9 पे हम चले जाएंगे, स्टेप 11 पे चले जाएंगे। स्टेप 11 यानी लास्ट की value. Step 10 f1 equal to f2, then f2 equal to f3, go to step 6. Step 6 पे हमें ट्रांसफर करना है and then step 11 program stop. तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अब हम समरी को समझते हैं Algorithm और Flowchart की। Algorithm means the logic of program. It is step by step description of who are the arrive at the solution to the given problems. Second, when the algorithm is represented in the form of programming language, it become a program. Hence, the program is an algorithm, but the uh, reverse is not true. Third number का point, third principle या third summary, flowchart is a pictorial representation of the algorithm. Fourth number का समरी है वो है flowchart is often using to program as a program planning tool and organizing a sequence of steps necessary to solve the problem by computer. इस तरीके से जो है लास्ट लेक्चर जो हमारा यानी बेसिक Algorithm Flowchart का लास्ट लेक्चर इस तरीके से हुआ, जिसमें हमें इस चीज़ को समझा। फिर से आपको समझने के लिए इसी को रिवाइंड कर कर फिर से देख लेना है। So thank you for watching this video. आने वाले वीडियोस जो है हमारे InfoTech HUB चैनल के वो होते हैं कंप्यूटर लैपटॉप के टिप्स और ट्रिक्स, जिसमें फ्रीली ट्यूटोरियल आपको दिए जाते हैं। उसके बाद में अनबॉक्सिंग वीडियोस होते हैं इलेक्ट्रॉनिक पार्ट, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के ऊपर में, और लास्ट होता है online forms की इंफॉर्मेशन जो होते हैं जॉब्स और स्कॉलरशिप या फिर किसी भी तरीके के फॉर्म की इंफॉर्मेशन के ऊपर में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन यानी नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर करें ताकि आने वाले लेक्चर्स का आपको सही तरीके से इन्फॉर्मेशन मिल सके। Thank you once again, thank you, bye bye.